जो है वैज्ञानिक टीम Jarria Farm पे पहुंची है। ये प्रोग्रेसिव फार्मर जड़िया हमारे IWBR की वैरायटी जल्दी से जल्दी सीड प्राप्त करके लगाते आए हैं। और ये वैरायटी जो है जिसमें हम खड़े हैं DBW 332, ये वैरायटी पिछले साल रिलीज हुई थी नॉर्थ वेस्ट प्लेन जोन के लिए, अर्ली सोन वैरायटी है। तो ये किसानों को सलाह दी जाती है जो अर्ली सोन वैरायटी है उसकी जल्दी बिजाई करें। और अभी हम देखते आए हैं कि कई जगह मौसम ख़राब होने के कारण फसल में लॉजिंग हुई है, गिर गई है कई जगह। तो जिन लोगों ने बीज दर कम रखी है इस वैरायटी में, उनमें ये गिरने की समस्या नहीं आई है। तो लोग ये किसानों से ये आग्रह है कि बीज दर कम रखें। जो पुरानी रिकमेंडेशन है 40 केजी पर एकड़, उसके बजाय 30 केजी पर एकड़ में भी उतनी पैदावार आ जाएगी, प्लस गिरावट नहीं आएगी, आपकी लागत भी कम आएगी बीज की। ये वैरायटी जो है नवीनतम किस्म, ये बहुत अच्छी पैदावार देने वाली किस्म, और इसका दाना मोटा और इसके दाने की क्वालिटी, इसमें अच्छा प्रोटीन है और इसमें तापमान, गर्मी बढ़ जाती है कई बार, तो तापमान को सहने की क्षमता भी बहुत अच्छी है। गर्मी का इस पर ज़्यादा असर नहीं होगा अगर गर्मी की शुरुआत जल्दी हो जाती है। तो IWBR की इस वैरायटी DBW 332 और 327 में भी इस पर तापमान सहने की क्षमता है। तो जो जड़िया साहब हैं, इनसे आसपास के काफ़ी किसान लाभान्वित हो रहे हैं। जो नई से नई किस्म, जो अगर आपको करनाल से बीज मिल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो ऐसे जो प्रोग्रेसिव फार्मर हैं, गुरविंदर सिंह जेलदार हैं, ये हैं गुरमीत सिंह संधू और हरप्रीत जी का ये हैं, सही सभी IWBR की नवीनतम किस्म लगाते आ रहे हैं। तो अगर आपको सीड कहीं और से नहीं मिले तो ये ऑथेंटिक सोर्स हैं, आप इनसे बीज प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि ये बीज को अच्छी परख करके वो आपको जो बेस्ट वैरायटी है वही देंगे। जो वैरायटी परफॉर्म नहीं करेगी उसका आपको ये नहीं कहेंगे कि आप ये बीज ले लो हमसे। हालांकि ये किसान ही हैं, लेकिन किसान दूसरे किसानों के में हमारी नई से नई टेक्नोलॉजी पहुंचाने में बड़े मददगार लोग हैं यहाँ पे। तो इस ज़िले में उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए हमारे वैज्ञानिकों की टीम ये किसानों के उन्नत प्रोग्रेसिव फार्मर के खेतों में दौरा कर रही है, उनसे संवाद कर रही है, उनकी समस्याएं भी जान रही है, उनकी क्या एक्सपेक्टेशन है आगे आने वाले समय में मौसम के बदलाव को देखते हुए कि आगे और किस तरह की वैरायटी की आवश्यकता है, ख़ासतौर पे गेहूं और जौ का तो यहाँ एरिया नहीं है, लेकिन हम फीडबैक ले रहे हैं इनसे। तो फीडबैक में इन्होंने अच्छी अच्छी कई अच्छी चीज़ें वैरायटियों की बताई हैं और कुछ उन्होंने सुझाव भी दिए हैं। तो हमारा ये आज का कार्यक्रम आगे और कई किसानों के, के खेतों में जारी रहेगा। हमारे निदेशक महोदय भी हमें जल्दी हमारे साथ जुड़ने वाले हैं और वो संबोधित करेंगे किसानों को मीडिया पे या ऑनलाइन, और कई किसानों से मिलने का भी उनका कार्यक्रम है। धन्यवाद।